Good morning, welcome to another tutorial. Three dimensional geometry समझेंगे बेटा थोड़ा सा और बेसिक्स में। तो कई बार बच्चों को बेसिक्स क्लियर करने में प्रॉब्लम आती है। तो पहले मैं बता दूं कि हमने जब वेक्टर की डिफाइन किया तो वेक्टर ऑब्वियसली क्या है, a quantity with given direction. तो डायरेक्शन की बात करी तो हमने फिक्स कर लिया कि अगर कोई भी हमारी मूवमेंट एक्स एक्सिस के अलॉन्ग होगी तो हम उस मूवमेंट को डिनोट करेंगे, यूनिवर्सली एक्सेप्ट कर लिया कि हम एक्स एक्सिस में कभी भी मूवमेंट होगी तो हम उसको डिनोट करेंगे आई कैप से, और वाई एक्सिस के अलॉन्ग कोई मूवमेंट होगी तो उसको जे कैप से डिनोट करेंगे, और जेड एक्सिस के अलॉन्ग मूवमेंट होगी तो उसको हम के कैप से डिनोट करेंगे। इसका मतलब हो गया अगर मैं आपको बोलूँ कि मैं एक्स एक्सिस के अलॉन्ग टू यूनिट मूव किया तो इसका मतलब हो गया टू यूनिट किया तो मेरा ये जो वेक्टर हो गया, मान लेते हैं मैं ओ से पी पे गया और मैंने two movement two unit move करी, तो इसका मतलब है मेरे पास कि ओ पी वेक्टर जो है वो उसकी मैग्नीट्यूड टू है, और क्योंकि डायरेक्शन एक्स एक्सिस के अलॉन्ग है तो हमने इसको डिनोट किया आई कैप से। ऐसे अगर मैं बोलूँ मैं वाई एक्सिस के अलॉन्ग थ्री यूनिट किया तो मेरे पास मान लेते हैं ये क्यू वेक्टर है, तो ओ क्यू वेक्टर क्या हो जाएगा, ओ क्यू वेक्टर हो जाएगा मेरे पास मैग्नीट्यूड थ्री है, और क्योंकि मूवमेंट अलॉन्ग वाई एक्सिस है तो इसको हमने जे कैप से डिनोट कर दिया। ऐसे ही हम जेड की बात कर सकते हैं, मैं बोलूँ सिर्फ एक ही यूनिट किया है यहाँ पे, एक यूनिट किया और जेड एक्सिस की किया, और मान लेते हैं आर वेक्टर है तो ओ आर वेक्टर क्या हो जाएगा, तो हम कहेंगे ओ आर वेक्टर हो जाएगा हमारे पास फोर वन, क्योंकि इसका मैग्नीट्यूड वन है और वाई एक्सिस के जेड एक्सिस के अलॉन्ग जा रहे हैं इसलिए के कैप। तो इस तरह से हम मूवमेंट की बात करते हैं। अब जरूरी थोड़ी हम एक्स एक्सिस वाई एक्सिस के अलॉन्ग मूव करें। अब हो सकता है कि मैं मान लेते हैं ये थ्री डायमेंशन ज्योमेट्री है, मैं ओरिजिन से मूव किया यहाँ पे, ये है हमारा कोऑर्डिनेट, ये पी कोऑर्डिनेट है, मान लेते हैं टू कॉमा थ्री। तो इसका टू कॉमा थ्री का मतलब क्या होता है, अगर कभी भी एक्स वाई प्लेन पे आप टू कॉमा थ्री मार्क कर रहे हैं और जेड ज़ीरो ये मान लेते हैं, तो इसका मतलब जेड तो सेम ही है, बट हमारा मूवमेंट एक्स और वाई के अलॉन्ग है बेसिकली। तो मैं एक्स और वाई को देख अगर देख रहा हूँ तो मेरे पास ये ओ पी वेक्टर क्या होगा, तो जब आप एक्स कभी भी आपको पता होगा टू कॉमा थ्री मार्क कर रहे हैं तो इसका मतलब क्या होता है, एक्स कोऑर्डिनेट क्या डिनोट कर रहा होता है, एक्स कोऑर्डिनेट डिनोट कर रहा होता है। मैं अगर मैं इसको टू डी से एक्सप्लेन करूँ आपको, अगर कोई पॉइंट मेरे पास टू कॉमा थ्री है, ये इस तरह से इसका टॉप व्यू हो गया है ना, टॉप व्यू मतलब ऊपर से देख रहे हैं। तो टू कॉमा थ्री का मतलब होता है कि अगर मैं ये बात करूँ तो ये पॉइंट एक्स एक्सिस कितनी दूर है, तो हम कहते हैं ये इसकी हाइट होती है थ्री, और ये वाई एक्सिस से कितनी दूर है तो हम कहते हैं इसकी डिस्टेंस होती है टू। तो बेसिकली टू कॉमा थ्री का मतलब है एक्स एक्सिस के अलॉन्ग हम टू यूनिट गए और वाई एक्सिस के अलॉन्ग थ्री यूनिट गए, ये मतलब वो, तो इसका मतलब होगा मेरे पास कि ये टू आई कैप है और वाई थ्री जे कैप है।
थ्री जे कैप और के के अलॉन्ग कुछ भी नहीं है तो ज़ीरो के। तो इस तरह से हम मूवमेंट को डिनोट करते थे। तो अब बात आती है ये टू थ्री ज़ीरो है क्या चीज़? तो इन कंपोनेंट्स को, किसी भी वेक्टर कंपोनेंट को हम कहते हैं डायरेक्शन रेशियोज। डायरेक्शन रेशियोज यानी इन शॉर्ट फॉर्म डी आर्स, यानी किसी भी वेक्टर के जो कंपोनेंट होंगे उनको हम कहेंगे डायरेक्शन रेशियोज। तो डायरेक्शन रेशियोज ऑफ ओपी क्या हो जाएंगे, इसको हम ऐसे लिखते हैं, direction ratios of OP vector हो जाएंगे टू, थ्री और ज़ीरो। यानी इतना वेक्टर ये कंपोनेंट मूव हुआ एक्स एक्सिस के अलॉन्ग, वाई एक्सिस के अलॉन्ग और जेड एक्सिस के अलॉन्ग। ये तो बात हुई डायरेक्शन रेशियोज की। कई बार हमारे पास होता है कि हम एक पॉइंट से एक दूसरे पॉइंट की तरफ जाते हैं, मान लेते हैं ये वन टू थ्री है और ये मेरे पास फोर फाइव सिक्स है, और मैं पूछूंगा आपसे कि ए बी वेक्टर के डी आर क्या होंगे, तो पहले हम ए बी वेक्टर निकाल लेंगे। ए बी वेक्टर कैसे निकालेंगे, हमारी मूवमेंट हमेशा क्या होती है, फाइनल माइनस इनिशियल। तो हम क्या कहते हैं, फाइनल वेक्टर में से, फाइनल पोजीशन में से इनिशियल पोजीशन को माइनस कर देते हैं, तो यानी position vector of B minus position vector of A, यानी फोर में से वन गया, फोर में से वन गया, थ्री, थ्री आई कैप, फाइव में से टू गया, three J cap, six minus three, three K cap. ये हो गया मेरे पास ए बी वेक्टर। अब मैं पूछूँ इसके डायरेक्शन रेशियोज क्या आएंगे, तो कहेंगे डायरेक्शन रेशियोज जो होंगे ए बी वेक्टर के क्या हो जाएंगे, <coughs> थ्री, थ्री और थ्री। ठीक है, ये हमने वेक्टर डी आर की बात करी थी, डी आर हमने निकालना सीख लिया था। ठीक है, ये तो हमारा हो गया किसी भी वेक्टर के कंपोनेंट को हम कहते हैं डी आर्स। ठीक है, अब बात करते हैं डायरेक्शन COSINES की। क्या होते हैं डायरेक्शन COSINES, डी सीज, और इनमें क्या रिलेशनशिप है वो देखते हैं। Direction cosines very important topic, direction cosines क्या होते हैं, चलिए सीखते हैं जरा। अब अगर मैं बोलूँ ये थ्री डायमेंशन ज्योमेट्री है हमारे पास, एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और जेड एक्सिस, ठीक है, और मैं बोलूँ कि मेरे पास कोई एक वेक्टर है जो ओ से, ओरिजिन से किसी पी पॉइंट की तरफ गया और इसकी कोऑर्डिनेट है X Y Z, X Y Z पे गया, ठीक है, और मैं मान लेता हूँ ये वेक्टर ऑब्वियसली एक्स एक्सिस का कोई एंगल बनाएगा, तो एक्स एक्सिस के साथ ये एंगल बना रहा है लेटर से अल्फा एक्स, यानी कि क्या होगा, एक्स हो गया एंगल बिटवीन या angle made by O P vector angle made by O P vector with X axis, ठीक है। बीटा क्या बना रहा है? बीटा बना रहा है हमारा angle made by OP vector with positive direction of Y axis, Y axis की पॉजिटिव डायरेक्शन में बना रहा है इस तरह से। ये हमारा बीटा एंगल है। और गामा एंगल जो है हमारे पास, मान लेते हैं हम ये एंगल अभी एज्यूम कर रहे हैं, ठीक है ना, कि अभी कोई है ना एंगल तो मान बना रहा होगा, तो हमने उनको अल्फा बीटा गामा से डिनोट कर दिया ओपी विद जेड एक्सिस। हमने मान लिया कि ये एंगल ये बना रहा है अल्फा बीटा गामा, ठीक है। अभी तक हमने कुछ नहीं किया, सिर्फ इतना बोला है कि वेक्टर कुछ ओ से एक्स पी की तरफ जाएगा और अल्फा बीटा गामा एंगल बना रहा होगा। अब बात करते हैं इसी में, अब मैं इतने सारे एंगल्स नहीं बनाऊंगा, मैं सिर्फ पहले बात करता हूँ कोई भी एक एंगल की, कोई भी एक एंगल मान लेते हैं। अभी हमने बोला क्या कि ये हमारा ओपी वेक्टर है, <clears throat> ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, ये जेड एक्सिस है और इसके कोऑर्डिनेट है एक्स वाई जेड। अगर मैं यहाँ से परपेंडिकुलर ड्रॉप करूँ, यहाँ से परपेंडिकुलर ड्रॉप करूँ वाई एक्सिस पे, तो क्या होगा? तो कहेंगे अगर मैं परपेंडिकुलर ड्रॉप करूँगा ना तो ये कोऑर्डिनेट वैसे निकालने की ज़रूरत है नहीं, बट आप निकालना चाहो तो कैसे निकाल सकते हो। वाई एक्सिस पे क्या होता है, एक्स ज़ीरो हो जाता है, जेड ज़ीरो हो जाता है, और वाई क्या होगा, वाई वही रहता जो है, क्योंकि हमने परपेंडिकुलर ड्रॉप किया है, यानी जो डिस्टेंस ये होगी वही ऊपर होगी, है ना, तो यानी ये कोऑर्डिनेट वाई आ जाएगा। ठीक बात है। ये मेरे पास ये जो क्यू पॉइंट आ गया वो ज़ीरो वाई ज़ीरो हो गया। अब ये वेक्टर वाई से कितना एंगल बना रहा है, ये बना रहा है बीटा एंगल, ठीक बात है यहाँ तक तो। तो इस ट्रायंगल में बेस कितनी हो गई मेरे पास, बेस कितनी हो गई मेरे पास, बेस पता चल गई है, बेस मेरे पास वाई है। इस ट्रायंगल में, राइट ट्रायंगल में बेस मेरे पास वाई है, क्योंकि ये वाई कोऑर्डिनेट है, यानी ओरिजिन से वाई डिस्टेंस पे है। तो इस ट्रायंगल में मेरे पास क्या क्या पता है, मेरे को अभी तक फॉर द टाइमिंग ये नहीं पता, बट ये पता होगा मुझे, क्योंकि अगर मुझे ओपी वेक्टर पता है तो मुझ-, मुझे उसका मैग्नीट्यूड पता है, है ना। इस वेक्टर में मेरे पास अगर ओपी वेक्टर मेरे पास है एक्स आई कैप, क्योंकि ओ से यानी ज़ीरो से पी की तरफ क्या है, तो पी माइनस ज़ीरो करेंगे तो फाइनल माइनस इनिशियल से क्या आ जाएगा, <clears throat> X I cap Y J cap Z K cap. मुझे इसके डी आर्स भी पता है, इनिशियल इन्फॉर्मेशन से डी आर क्या है, एक्स वाई जेड, क्योंकि ओ पी वेक्टर के कंपोनेंट। और जब मुझे ये पता है तो मैं उसका मैग्नीट्यूड भी निकाल सकता हूँ। इस वेक्टर का मैग्नीट्यूड कैसे निकालेंगे आप, हमने सीखा था <clears throat> किसी वेक्टर का जो मैग्नीट्यूड होता है वो होता है उनके डायरेक्शन रेशियोज के स्क्वायर का सम और फिर उसके बाद स्क्वायर रूट, ठीक है ना, ये हमें पता है। तो मैं पूछ रहा था कि इस ट्रायंगल में हमें क्या क्या इन्फॉर्मेशन पता है, तो कहेंगे हमें बेस पता है ईजिली और ओपी भी पता है। तो बेस और हाइपोटेन्यूज को कौन सी चीज़ रिलेट करती है, कॉस। तो कहेंगे यानी इस ट्रायंगल में बहुत ईजिली मैं कॉस बीटा निकाल सकता हूँ। कॉस बीटा हो जाएगा बेस, ये वाला base y upon hypotenuse, hypotenuse हो जाएगा मेरे पास ये, ठीक है, क्योंकि ये राइट ट्रायंगल है मेरे पास, तो इसमें मेरे पास बेस पता है और ये पता है, तो ये आ जाएगा y upon O P vector, ठीक बात है। अब बात करूँ अगर मैं इसी ट्रायंगल में, मतलब ये अगर एक्स एक्सिस पे प्लॉट करता तो क्या होता, तो अगर मैं यहाँ से परपेंडिकुलर ड्रॉप करूँ तो नहीं बना पाऊँगा, थोड़ा विजुलाइज करना मुश्किल होगी, है ना। तो हमने ना क्या करा, एक्सिस को ही की व्यू देखने के लिए, एक्सिस का व्यू चेंज करने के लिए मैंने बोल दिया भाई ये एक्स है मान लेते हैं, ये वाई है और ये जेड है मान लेते हैं, और ओ पी वेक्टर ऐसे ही होगा। तो अगर वाई एक्स एक्सिस पे परपेंडिकुलर खींचा होगा जैसे हमने वाई पे खींचा था, तो क्या होगा, जब हम एक्स एक्सिस पे परपेंडिकुलर खींचेंगे एक्स वाई जेड का, तो ये कोऑर्डिनेट क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा एक्स एक्स पे वाई ज़ीरो होता है, जेड ज़ीरो होता है और एक्स सेम रहेगा जो ऊपर है। तो यानी मेरे पास ये डिस्टेंस पता चल गई, ये डिस्टेंस हो गई मेरे पास एक्स, मेरे को ओ पी पता है, इसकी लेंथ पता है, और ये एक्स एक्स एंगल बना रहा है अल्फा, तो कॉस अल्फा क्या हो जाएगा, तो कहेंगे कॉस अल्फा हो जाएगा हमारे पास बेस अपॉन हाइपोटेनियस, यानी उसकी वेक्टर की लेंथ। ऐसी अगर ये जेड होता तो क्या होता, जेड होता हमारे पास cos gamma equal to z upon O P vector की लेंथ। तो मैं क्या ऑब्जर्व कर रहा हूँ कि मेरे पास कॉस अल्फा जो आया वो आया x upon O P vector की लेंथ, कॉस बीटा जो आया वो आया y upon O P vector की लेंथ, और कॉस गामा क्या आया, कॉस गामा आया z upon O P vector की लेंथ। अब हम बात करते हैं हमने क्यों निकाला और क्या मतलब है कॉस का मतलब। तो मैं बता रहा था पहले हमने डायरेक्शन रेशियो सीखे, फिर हमने अल्फा बीटा गामा एंगल बना दिया कि इस वेक्टर का X axis Y axis Z axis है। अब बात आती है डीसीज क्या होते हैं। तो डीसी बेसिकली क्या होते हैं, डायरेक्शन कोसाइन को मैं डिफाइन करता हूँ पहले। डीसी यानी direction cosines of a line या vector Is the cosine of the angle, is the cosine of the angle which line या फिर vector OP makes with coordinate axis. यानी अगर कोई लाइन, कोई भी लाइन, कोई या वेक्टर अगर कोऑर्डिनेट एक्सिस के साथ जितने भी एंगल बनाती है तो उन एंगल्स के कॉस को, कॉस को यानी कोसाइन को हम डायरेक्शन कोसाइन कहते हैं। Coordinate axis are known as direction cosine. अब क्वेश्चन आता भी हमने कोसाइन ही क्यों लिया, साइन क्यों नहीं लिया और टेन क्यों नहीं लिया, ये आपके माइंड में आ रहा होगा। तो बहुत सिंपल सा रीजन है बेटा कि हमने जब ट्रायंगल, बेसिक ट्रायंगल बनाया तो हमारे पास दो चीज़ मिली थी, एक बेस और एक हाइपोटेन्यूज, जो सबसे पहले मिली, इमीडिएट मिली, मैंने हमें और कुछ एक्स्ट्रा निकालने की जरूरत नहीं पड़ी। तो बेस और हाइपोटेन्यूज को इमीडिएट रिलेशन से जो मिल रही है वो कॉस ही रिलेट करता है। साइन के लिए मुझे परपेंडिकुलर चाहिए होगा तो वो मैं निकाल सकता हूँ, मुझे आगे जाना पड़ेगा, मुझे कैलकुलेशन करनी पड़ेगी। ऐसे टेन में भी मुझे परपेंडिकुलर रिक्वायर्ड होगा, वो भी नहीं होता। तो जो इमीडिएट हमारे पास रिलेशन अवेलेबल थे उनसे हमें कॉस डायरेक्टली मिल रहा था, इसलिए हम कॉस निकाल लिया। तो उन एंगल के कॉस को हम कहते हैं डायरेक्शन COSINES. ठीक है, अब क्वेश्चन आता है कि डायरेक्शन रेशियोज और डायरेक्शन कोसाइन में रिलेशन क्या मिला, क्या कोई रिलेशन है इन दोनों के बीच में? तो एक तो बहुत सिंपल सा रिलेशन मिल रहा है कि ये एक्स वाई और जेड क्या थे, एक्स वाई जेड तो हमारे पास डी आर थे, तो हम और ये क्या है, ये हमारे डायरेक्शन COSINES है, cos of the angle which line makes with X axis Y axis Z axis. तो डायरेक्शन रिलेशन क्या मिला, तो डायरेक्शन कोसाइन जो होंगे basically that can be find out by dividing the direction ratios with the length of that vector, है ना। ये मिल गया, देख लो आप, यहाँ भी सेम मैच कर रहा है और सब में मैच कर रहा है। यानी डायरेक्शन COSINES को निकालने के लिए हम क्या करेंगे, डायरेक्शन रेशियोज निकालेंगे और उस वेक्टर की लेंथ से डिनोट कर देंगे, डिवाइड कर देंगे, तो हमारे पास क्या आ जाएंगे, डायरेक्शन COSINES. करते हैं क्वेश्चन करते हैं, देखिए मान लेते हैं कि ना मेरे पास एक वेक्टर दिया हुआ है ए बी वेक्टर, या सिंपली स्मॉल ए वेक्टर से डिनोट कर देते हैं, ये मान लेते हैं ए वेक्टर है और ये two I cap plus J cap plus two K cap. ठीक है, तो इसके डी आर क्या है मेरे पास, तो मैं कहूँगा डी आर मेरे पास है D R of a vector simply X Y Z के कंपोनेंट टू वन और टू। अब मैं पूछूँ इस वेक्टर की लेंथ कितनी है, तो लेंथ कैसे निकालते हैं, लेंथ निकालते हैं हम इन डी I S का स्क्वायर करके ना, two square plus one square plus two square, तो ये आ जाएगा फोर वन और फोर यानी नाइन, तो यानी मेरे पास डिस्टेंस आ गई थ्री। अब मैं पूछूँ डायरेक्शन कोसाइन क्या होंगे, तो डायरेक्शन कोसाइन क्या होंगे? डायरेक्शन कोसाइन होंगे हमारे पास direction ratios upon A vector की लेंथ, यानी two by three, one by three और टू बाई थ्री। तो ये मेरे पास क्या आ गए? Direction cosines. तो डायरेक्शन कोसाइन को हम क्या कहते हैं? डायरेक्शन कोसाइन हो गए हमारे पास ए वेक्टर के two by three, one by three और टू बाई थ्री। तो बेसिकली हम बहुत सिंपल है, हम क्या करते हैं, डायरेक्शन रेशियोज निकालते हैं और उस डायरेक्शन रेशियो को अगर उसके वेक्टर की लेंथ से डिवाइड कर देंगे तो वो डायरेक्शन कोसाइन आ जाते हैं। तो बहुत ईजी सी चीज़ है, ठीक है। अब बात आती है कि बिल्कुल सेम क्वेश्चन, ये क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जा सकता है कि अगर मेरे पास ए वेक्टर है two I cap, J cap और टू के कैप, और बोला जाए फाइंड, मतलब क्वेश्चन कैसे कैसे पूछा जा सकता है। एक तो पूछा जा सकता है कि इसके डायरेक्शन रेशियोज बताओ, तो हम कहेंगे टू वन टू। ये पूछा जा सकता है इसका मैग्नीट्यूड निकालो, तो हम कहेंगे रूट, रूट नाइन आया था थ्री, डी सी बताओ तो two by three, one by three और टू बाई थ्री। और यही सेम क्वेश्चन ऐसे पूछा जा सकता है, find the angle, find the angle which A vector makes with Y axis या विद एक्स एक्सिस या फिर विद जेड एक्सिस, कोई भी एक्सिस की बात करेंगे। तो अगर एक्स एक्सिस से पूछा है, एंगल पूछा है, तो इसका मतलब बेसिकली वो पूछ रहा है अल्फा क्या होगा। तो हमने अभी डी आर निकाले थे इसी क्वेश्चन के पीछे, टू वन टू आए थे, फिर हमने इसके मैग्नीट्यूड से डिवाइड करके डी सी निकाल लिए थे two by three, one by three और टू बाई थ्री। और हमें पता है ये क्या डिनोट करता है, ये डिनोट करता है कॉस। तो हमारे पास कॉस अल्फा क्या आ गया, कॉस अल्फा आ गया टू बाई थ्री, यानी मेरे पास अल्फा आ गया cos inverse of two by three. अगर ये नोन होता तो मैं निकाल लेता, अदरवाइज मैं इनवर्स में छोड़ दूंगा। तो यानी ये वेक्टर एक्स एक्सिस का कितना एंगल बना रहा है, तो हम कहेंगे cos inverse of two by three. तो इस तरह से हम एंगल भी निकाल सकते हैं, ठीक है। तो हमने अभी तक क्या सीख लिया है, रिकॉल करें, डायरेक्शन रेशियोज हमने ऑब्जर्व करने सीख लिए, डायरेक्शन कोसाइन निकालने सीख लिए। अब एक चीज़ करते हैं बेटा, और मतलब हम डायरेक्शन कोसाइन कैसे कैसे निकाल सकते हैं, या तो मुझे वेक्टर पता हो तो उस वेक्टर के मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर दूंगा तो डायरेक्शन कोसाइन आ जाएंगे, या मुझे एंगल पता हो अल्फा बीटा गामा, ठीक है। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी होती है कि देखो, अगर मैंने बोला कि ना, इसको विजुलाइज भी करते हैं, ओपी वेक्टर मेरे पास जनरलाइज में क्या था, X I cap, Y J cap और जेड के कैप। तो मैंने बोला था कि इसके डायरेक्शन रेशियोज क्या होंगे, तो हम कहेंगे भी डायरेक्शन रेशियोज तो हम ऑब्जर्व कर सकते हैं। कैसे? आई वेक्टर के कंपोनेंट्स और वाई वेक्टर के कंपोनेंट और जेड वेक्टर के कंपोनेंट को हम डायरेक्शन रेशियोज कहते हैं, राइट। हम इसका वेक्टर का लेंथ भी निकाल सकते हैं। इस वेक्टर की लेंथ आएगी x square y square z square. और हम इसके डायरेक्शन कोसाइन भी निकाल सकते हैं। कैसे निकाल सकते हैं डायरेक्शन कोसाइन? अभी हमने सीखा था कि डी आर्स को उनके मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर दोगे तो हमारे पास क्या आ जाएंगे, डायरेक्शन कोसाइन आ जाएंगे। मैं बार बार इसलिए बोल रहा हूँ ताकि बार बार बोलने पे आपको याद हो जाएगा जब आप सेम चीज़ समझेंगे। ठीक है बेटा, ये तो बात हुई है। अब ये क्यों करा है मैंने, ये क्यों समझाया है? क्योंकि ना एक बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट होता है कि हम जो ये वेक्टर लिखा हुआ है, ये वेक्टर लिखा हुआ है डी आर की टर्म्स में, in terms of D R. तो मैं पहली बात पूछ रहा हूँ, क्या, क्या हम इस वेक्टर को, इसी वेक्टर को किसी और तरीके से भी लिख सकते हैं, डी सी की टर्म में लिख सकते हैं? तो हम कहेंगे लिख सकते हैं। कैसे? अगर मैं इस वेक्टर को ओपी वेक्टर की लेंथ से डिवाइड कर दूं, अब डिवाइड किया है तो बाहर मैंने मल्टीप्लाई कर दूं, कर सकता हूँ ऐसे, है ना। मैंने क्या किया, ओपी वेक्टर की लेंथ से डिवाइड कर दिया और ओपी वेक्टर की लेंथ से मल्टीप्लाई कर दिया बाहर। तो ये जो मेरे पास सेम वेक्टर था, इसको अगर मैं डायरेक्शन कोसाइन की फॉर्म में लिखूँ तो ये क्या है, ध्यान से देखो तो ये क्या है, एक्स अपन ओपी, ये कॉस अल्फा, यानी मैं इसको डायरेक्शन कोसाइन की फॉर्म में भी लिख सकता हूँ, यानी ये बन जाएगा कॉस अल्फा आई कैप, ये क्या बन जाएगा, ये है cos beta, cos beta j cap और कॉस गामा के कैप। तो इस तरह से हम डायरेक्शन कोसाइन की फॉर्म में भी एक सिंपल से वेक्टर को लिख सकते हैं। तो क्या फॉर्मूला हो सिंपल वेक्टर निकालने का, किसी भी वेक्टर को डायरेक्शन कोसाइन की टर्म में ले जाना है तो OP vector into cos alpha i cap, cos beta के जे कैप और कॉस गामा के कैप। ठीक है, एक चीज़ और ऑब्जर्व करते हैं, ये तो हो गया एक चीज़, ये नोट करके रखना है आपने। ठीक है, दूसरा कि ये cos alpha cos beta cos gamma थे, अगर मैं इनका स्क्वायर करके ऐड करूं, यानी मैं चाहता हूं कि ना ये जो कॉस अल्फा निकाला है मैंने, कॉस बीटा जो निकाला है और कॉस गामा जो निकाला है, इनका स्क्वायर करके ऐड कर दे तो क्या मिलेगा, कॉस अल्फा क्या आया था मेरे पास, एक्स अपॉन रूट में x square plus y square plus z square, उसका स्क्वायर कर देते हैं। ऐसे कॉस बीटा क्या आया था, y upon under root same, और जेड क्या आया था, मतलब कॉस गामा क्या आया था, z upon under root x square plus y square plus z square. अब अगर मैं इसका स्क्वायर करूँ तो ये आ जाएगा x square upon x square plus y square plus z square. ये क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा y square upon x square plus y square plus z square, और ये आ जाएगा z square upon x square plus y square plus z square. अब मैं इसका एलसीएम ले लेता हूँ। एलसीएम लूँगा तो ऊपर आ जाएगा x square plus y square plus z square, और नीचे भी आ जाएगा, कट जाएगा, तो मेरे पास आंसर आ गया वन। ठीक है, तो मैंने क्या ऑब्जर्व किया, समझ रहे हैं? तो मैंने ना एक प्रॉपर्टी डराइव कर दी कि cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma हमारे पास वन होता है। ये आपको एक प्रॉपर्टी याद रखनी है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो डायरेक्शन रेशियो आपको निकालने आ गए, ऑब्जर्व करने आ गए, डायरेक्शन कोसाइन निकालने आ गए, और डायरेक्शन रेशियो तो डायरेक्शन कोसाइन के बीच में भी एक बहुत इंपॉर्टेंट रिलेशनशिप आपको पता चल गई। ठीक है, अब जैसे आपसे मैं पूछूँ, अब ये क्वेश्चन अलग अलग तरह से कैसे आ सकता है, ये जो हमने प्रॉपर्टी पूछी, बट ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको ध्यान से करिएगा कि एक नंबर में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि if alpha beta gamma are the angles which a line, या फिर आ सकता है वेक्टर मेक्स, देखिए vector is a part of a line है ना, makes with coordinate axis then find the value of या write the value of cos square alpha, cos square beta, cos square gamma. ये तो हमें पता ही है, तो जब भी अगर ऐसा क्वेश्चन आता है तो हम लिख देंगे इसका आंसर हो जाएगा वन। अभी हमने प्रूव भी किया, ठीक है ना, पीछे कि हमने प्रूव कर दिया था कि cos square alpha, cos square beta, cos square gamma one आता है, बट ये तो आ सकता है डायरेक्ट, तो आप वन लिख देंगे डायरेक्ट। बट अगर आपसे पूछा जाए sine square alpha plus sine square beta plus sine square gamma निकालो, ये भी पूछ सकते हैं। तो आप कहेंगे इसकी वैल्यू निकालनी है, तो हम क्या करते हैं, हम इसको कन्वर्ट कर देते हैं कॉस में, क्योंकि हमें कॉस की वैल्यू पता है।
तो वन वन और वन, ये तो मिल गया थ्री। अब cos square alpha plus cos square beta cos square gamma लिख देंगे, तो थ्री माइनस वन हो जाएगा टू, इसकी वैल्यू हमारे पास आ गई टू। तो यानी sine square alpha plus sine square beta plus sine square gamma अगर पूछते हैं तो आप कहेंगे टू आंसर आएगा। यही क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकते हैं बेटा कि इसकी वैल्यू बताओ, cos two alpha plus cos two beta and cos two gamma की वैल्यू बताइए क्या होगी। तो हम कहेंगे इसका भी हम रिलेशन निकाल सकते हैं कैसे, कॉस टू अल्फा का, का फॉर्मूला में पता क्या होता है, इसका फॉर्मूला होता है two cos square alpha minus one, cos square beta का हो जाएगा two cos square beta minus one और इसका हो जाएगा two cos square gamma minus one. तो अगर मैं इसमें से, इसमें से और इसमें से टू कॉमन ले लेता हूँ तो मेरे पास क्या आएगा, two cos square alpha cos square beta cos square gamma minus one. तो ये तो मेरे पास वन है, ठीक है, और ये माइनस वन नहीं, ये थ्री होगा जाएगा, वन तीन बार है, तो ये आ जाएगा टू माइनस थ्री, तो यानी माइनस वन आ गया। तो इस तरह से ये तीन चीज़ें पूछ सकते हैं। अगर cos square alpha cos square beta cos square gamma बोलेंगे तो वन, साइन स्क्वायर पूछेंगे तो टू, और cos two alpha cos two beta cos two gamma बोलेंगे तो माइनस वन। तो ये तीन तरीके से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। और कैसे पूछा जा सकता है, एक और क्वेश्चन करते हैं, एक और क्वेश्चन करते हैं इसमें कि ना अगर आपसे बोला जाए कि ना if a line makes, if a line makes 90 degree and 45 degree with x-axis and y-axis respectively, ठीक है, respectively, then find the acute angle, या आ सकता है ऑब्ट्यूस एंगल, और कुछ नहीं आएगा तो मैं दोनों निकालें, फाइंड द एक्यूट एंगल और find the obtuse angle which line makes with positive direction of z axis. तो हम कहेंगे इसका मतलब है हमारे पास 90 डिग्री जो है वो एक्स एक्सिस का एंगल है, यानी अल्फा दे रखा है, बीटा हमें 45 डिग्री दे रखा है और गामा हमें निकालना है। तो अल्फा बीटा गामा, क्योंकि एंगल्स पता है तो हम एंगल वाला रिलेशन जाते हैं कि हमें पता है कि cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma जो होता है वो तो वन होता है, ठीक है ना, वो तो वन होता है। तो हम यहाँ पे इनकी वैल्यू पुट कर देते हैं, cos square ninety, cos square forty five और गामा मुझे नहीं पता तो इसको एज इट इज़ रख देते हैं। तो कॉस नाइन्टी ज़ीरो तो ज़ीरो का स्क्वायर ज़ीरो, कॉस फोर्टी फाइव होता है वन बाई रूट टू तो वन बाई रूट टू का स्क्वायर वन बाई टू, और यहाँ से आ जाएगा cos square gamma equal to one. तो वन को जब हम उधर वन के साथ हाफ ले गए तो कॉस स्क्वायर गामा क्या आ गया हमारे पास, कॉस स्क्वायर गामा आ गया वन माइनस हाफ, तो हाफ हो गया, और जब स्क्वायर हटाया तो कॉस गामा आ गया हमारे पास plus minus one by root two. अब अगर cos gamma positive half one by root two है तो हम पता है ये फोर्टी फाइव पे होगा तो गामा आ जाएगा पाई बाय फोर, और अगर minus one by root two है तो cos inverse of minus one by root two यानी pi minus cos inverse of one by root two, तो pi minus pi by four three pi by four आ जाएगा। और अगर एक्यूट एंगल पूछा तो कहेंगे हमारा आंसर आएगा pi by four, acute angle यानी फोर्टी फाइव डिग्री बना रहा है। अगर आपसे पूछा ऑब्ट्यूज बताओ तो कहेंगे थ्री पाई बाय फोर हो जाएगा ऑब्ट्यूज एंगल। और अगर कहते हैं कि कोई भी नहीं पता हमें, मतलब कोई भी नहीं दिया हुआ तो दोनों लिख देंगे कि हमारे पास गामा जो होगा वो पाई बाय फोर या थ्री पाई बाय फोर आ सकता है, ठीक है। अब इसी में एक और चीज़ कह सकते हैं, एंगल निकालने का ये भी पूछ सकते हैं कि इफ़, ठीक है, अब ये लाइन ना क्या क्या कहते हैं, वेक्टर है, if vector O P makes, ठीक है, और यहाँ कहते हैं कि अगर ओ पी का मैग्नीट्यूड टू है तो ओ पी वेक्टर क्या होगा बताओ। तो हम कहेंगे उस केस में मतलब टू है या कोई भी, कोई भी चीज़ दे सकते हैं ओ पी वेक्टर की, ठीक है। तो इसको वेक्टर को डिफाइन करो। तो अभी हमने पढ़ा था ना कि हम वेक्टर को कैसे लिखते हैं, वैसे तो लिखते हैं हम डी आर की टर्म्स में X I cap Y J cap Z K cap, but अगर मुझे डायरेक्शन कोसाइन की फॉर्म में लिखना हो तो कैसे लिखूंगा मैं, ओ पी वेक्टर का मैग्नीट्यूड यहाँ cos alpha I cap cos beta J cap और कॉस गामा के कैप। तो मैं इस फॉर्मूले को यूज़ कर दूंगा। कैसे, मेरे पास ओ पी वेक्टर का मैग्नीट्यूड टू दे रखा है, ये एंगल कितना बना रहा है, यहाँ पे बना रहा था नाइन्टी, तो cos ninety zero I cap, ये बना रहा था कॉस फोर्टी फाइव, मतलब फोर्टी फाइव डिग्री बना रहा था, तो one by root two K cap J cap, और यहाँ पे हमारे पास कॉस गामा की दो वैल्यू आई थी तो प्लस माइनस लिख देंगे one by root two k cap. और अगर आप इसको मल्टीप्लाई करके लिख देंगे टू से तो ये बनेगा zero i cap root two j cap और plus minus root two k cap. ठीक है, तो ये एक वेक्टर हो गया ओ पी जिसका मैग्नीट्यूड टू है और वो 90 डिग्री, 45 डिग्री और 45 डिग्री जेड एक्सिस एक्स वाई जेड के साथ बना रहा है। तो इस तरह से हम डायरेक्शन कोसाइन और डायरेक्शन रेशियोज की बात करते हैं। ठीक है, तो बहुत ईजी सा कंसेप्ट है, इसको जब आप रिकॉल करेंगे, बार प्रैक्टिस करेंगे तो बहुत ईजिली समझ आ जाएगा। कई बार वन मार्कर में आपने देखा होगा क्वेश्चन पूछा जा सकता है, find the direction cosines of x axis, या फिर आ सकता है वाई एक्सिस या फिर जेड एक्सिस। तो एक बार देखो आप कि अगर हम डायरेक्शन कोसाइन एक्स एक्सिस के निकालने हैं तो बेसिकली जो हमने ये लाइन बनाई थी ओपी, तो इस बार ये लाइन ओपी कहाँ खड़ी है, ये एक्स एक्सिस पे पड़ी है, क्योंकि एक्स एक्सिस के डायरेक्शन कोसाइन निकालने हैं हमें, तो यानी ओपी ये लाइन है, ये एक्स एक्सिस को निकालने हैं। तो हम कहेंगे एक सिंपल सा लॉजिक कि ये अपने साथ कितना एंगल बनाएगी, तो हम कहेंगे जीरो डिग्री एक्स के साथ, <clears throat> वाई के साथ कितने बनाएंगे, तो हम कहेंगे नाइन्टी डिग्री, क्योंकि ये सब म्यूचुअली परपेंडिकुलर वेक्टर्स होते हैं। और जेड एक्सिस कितना बनाएंगे, ये भी नाइन्टी होता है, तो ये भी नाइन्टी हो जाएगा, नाइन्टी डिग्री। तो इसके डायरेक्शन कोसाइन क्या आएंगे, तो डायरेक्शन कोसाइन आएंगे cos alpha, cos beta, cos gamma, यानी कॉस जीरो, कॉस नाइन्टी और कॉस नाइन्टी। तो ये मेरे पास क्या आ गए, डायरेक्शन कोसाइंस किसके, एक्स एक्सिस के। तो आपको बहुत सिंपल सा पैटर्न याद रखना है कि एक्स एक्सिस के डायरेक्शन कोसाइन क्या होते हैं, वन जीरो जीरो। और अगर ऐसे पूछा जाए आपसे direction cosine of y axis बताओ, तो अगर हम पैटर्न को देखें तो वो बनेगा ज़ीरो वन और ज़ीरो। और अगर हम direction cosine of z axis की बात करें तो direction cosine of z axis हो जाएंगे ज़ीरो ज़ीरो और वन। ठीक है, और अगर आप बोलो भी कैसे आ रहा है, तो वो सिंपल है कि वाई एक्सिस की बात कर रहे हैं तो वाई एक्सिस के साथ जीरो डिग्री एंगल बन रहा है उस लाइन का, और एक्स और जेड के साथ नाइन्टी, तो कॉस नाइन्टी की वजह से वो जीरो हो जाएगा, अदरवाइज ये सेम आएगा। तो ये हमने आज डायरेक्शन कोसाइन और डायरेक्शन रेशियोज के कुछ क्वेश्चंस किए। ठीक है, कई बार ये क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है कि अगर हमारे पास बोला गया कि if a line makes equal angle with coordinate axis then find DCs. इसका मतलब है अल्फा बीटा और गामा बराबर है। तो हमने एक प्रॉपर्टी पढ़ी थी कॉस स्क्वायर अल्फा और cos square beta plus cos square gamma one होता है। तो यहाँ पे मैं अल्फा बीटा गामा इक्वल रख दूंगा तो ये आ जाएगा cos square alpha plus cos square alpha plus cos square alpha equal to one, three cos square alpha equal to one, cos square alpha equal to one by three, तो कॉस अल्फा आ जाएगा हमारे पास plus minus one by root three. तो हमारे पास डी सी क्या आ गए, plus minus one by root three plus minus one by root three और plus minus one by root three, यानी आठ पॉसिबिलिटी हो गई एंड बिकॉज ऑफ ऑक्टेंट्स। तो ये मेरे पास आठ और पॉसिबिलिटी पेयर बन रहे हैं डीसी के, मतलब प्लस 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 हो सकता है, प्लस प्लस माइनस इस तरह से। तो ये डीसी आ गए उस लाइन की जो इक्वल एंगल बनाती जा रही है, ठीक है। तो इसको रिवाइज करिए, कुछ बच्चों के डाउट्स थे तो मैंने इसको क्लियर किया। आई होप मेरा पॉइंट आपको क्लियर हो गया होगा, इसकी प्रैक्टिस करते रहिए। Thank you.